Hello class eleventh students, trigonometric functions के फर्स्ट एक्सरसाइज के सिक्स्थ क्वेश्चन को हम लोग आज के वीडियो में सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है, if in two circles arc of the same length subtends angle 60 degree and 75 degree at the centre, find the ratio of their radii. Question में क्या बोला है कि दो सर्कल हैं, दोनों का जो आर्क लेंथ है वो सेम है, ठीक है, दोनों में जो आर्क्स हैं वो सेम लेंथ के हैं और 60 डिग्री और 75 डिग्री का एंगल बना रहे हैं। दो सर्कल पहले बना लेते हैं। क्वेश्चन बोला है ना कि टू सर्कल्स हैं जो कि आर्क बना रहे हैं सेम लेंथ का और एंगल बना रहे हैं 60 और 75 डिग्री का। हमें रेशियो निकालना है रेडियस का। इजी क्वेश्चन है। पहले दो सर्कल बनाएंगे तो लेट से ये एक सर्कल है और ये एक सर्कल है। अब देखिएगा क्वेश्चन बोला है कि दो सेम लेंथ के आर्क हैं, तो यहाँ पे मैं एक आर्क बना रहा हूँ, लेट से इसका लेंथ एस है, यहाँ पे जो आर्क बन रहा है लेट से इसका लेंथ क्या है, एस है, ठीक है। तो ये जो आर्क है वो सेंटर पे कुछ ना कुछ एंगल बनाएगा। तो क्वेश्चन बोला है 60 डिग्री का एंगल बनाएगा, ठीक है। ये जो आर्क है, ठीक है, ये जो आर्क है ये 60 डिग्री का एंगल बनाएगा, ठीक है। और मान लेते हैं कि इसका रेडियस है आर वन। उसी तरह इस वाले सर्कल में मान लेते हैं सेम लेंथ का आर्क है, छोटा ही रहेगा ना फिर, मतलब इसकी भी लेंथ कितनी है, एस है। क्वेश्चन बोला था सेम लेंथ का आर्क, मतलब अगर मैंने यहाँ पे एस चूज़ किया है तो यहाँ पे भी एस ही होगा, ठीक है। और ये सेंटर पे एंगल बनाएगा इस तरह से कुछ। क्वेश्चन बोला कि ये एंगल जो है 75 डिग्री का होगा, ठीक है। मान लेते हैं इसका रेडियस are to है, दोनों का रेडियस तो अलग अलग होगा ना, ये रेडियस मैंने मान लिया आर वन है और ये रेडियस मैंने मान लिया are to है। मैंने आपको बहुत पहले एक फॉर्मूला पढ़ाया था, इस वाले केस में, इस वाले केस में फॉर्मूला होगा S equals to R theta, ठीक है। तो एस के जगह हम लोग एस ही रहने देंगे और आर के जगह हम लोग क्या कर देंगे, आर वन कर देंगे, और थीटा वन जो है, थीटा, थीटा जो है 60 डिग्री नहीं रखेंगे क्योंकि हमें रेडियन में रखना रहता है। तो थीटा की वैल्यू क्या थी, 60 डिग्री थी, तो इसको रेडियन में बदलने के लिए हम लोग क्या करेंगे, पाई बाई वन एट्टी से मल्टीप्लाई कर देंगे, 0 से 0, 6 से 3 बार में कट जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा पाई बाई थ्री। मतलब इस थीटा की जगह हम लोग 60 डिग्री नहीं बल्कि पाई बाई थ्री रखेंगे, तो एस इक्वल्स टू क्या जाएगा, R one multiply by pi by three, ठीक है। ये बना हमारा पहला इक्वेशन, इसको अभी छोड़ देंगे कुछ देर के लिए, तब तक ये आराम कर ले, ठीक है। अब आते हैं दूसरे वाले सर्कल पे, इस वाले सर्कल पे आते हैं। इसमें भी सेम फॉर्मूला होगा, एस बराबर आर थीटा, तो एस की जगह तो एस ही रहेगा क्योंकि सेम आर्क लेंथ है, रेडियस की जगह are to रखना पड़ेगा और थीटा की जगह थीटा की जगह क्या हम लोग सेवेंटी फाइव रखेंगे, सेवेंटी फाइव तो डिग्री में गिवन था ना, तो हम लोग थीटा को पहले जो कि सेवेंटी फाइव है उसको पाई बाई वन एटी से मल्टीप्लाई करके रेडियन में बदलेंगे। तो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ये जाएगा आपका फाइव पाई बाई ट्वेल्व। ठीक है, तो थीटा की वैल्यू क्या आ गई रेडियन में फाइव पाई बाई ट्वेल्व, तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे फाइव पाई बाई ट्वेल्व से। ठीक है, ये बना हमारा दूसरा इक्वेशन। ठीक है, अब मैं इन दोनों को मिटा दे रहा हूँ, ये सब चीज़ें आसान है कन्वर्ट करना। ठीक है, अब हम लोग करेंगे इम्पॉर्टेंट काम, क्योंकि हमें निकालना था रेशियो, हमें दोनों सर्कल के रेडियस का रेशियो निकालना था। तो हमें पहला इक्वेशन मिला S equals to R one pi by three और दूसरा मिला हमें S equals to R two five pi by twelve. ठीक है, अगर दोनों का रेशियो निकालना है मतलब मुझे आर वन और आर टू को डिवाइड करना है, तो सिंपली इन दोनों का रेशियो ना निकालना है, दोनों इक्वेशन को ऐसे डिवाइड कर दें, तो एस से एस कैंसिल होकर हमें मिलेगा वन बाई वन, बीच में इक्वल है तो इक्वल का साइन रहेगा। देखिए यहाँ पे आर वन है और यहाँ पे आर टू है, तो R one by R two आएगा, R one by R two आएगा। ठीक है, क्लियरली दिख रहा है, देखिए पाई से पाई कट जाएगा तो हमें मिलेगा, पाई से पाई कट जाएगा तो हमें मिलेगा one by three divide by five by twelve. बात समझ आया? अरे भाई यहाँ पे पाई बाई थ्री था तो पाई कट जाएगा तो वन बाई थ्री बचेगा, और यहाँ पे फाइव पाई बाई ट्वेल्व था, five pi sorry five by twelve बचेगा, पाई कट जाएगा तो। अब ये जो आप जानते हैं ये फाइव जो है थ्री मल्टीप्लाई होता है, आपको ये नियम पता होगा, जब दो बार डिवाइड आता है तो ये थ्री फाइव में मल्टीप्लाई होता है और ये वन जो है ट्वेल्व मल्टीप्लाई होता है, तो वन बाई वन बराबर R one by R two multiply by twelve by fifteen हो जाएगा। ठीक है, लेकिन हमें R one by R two का रेशियो निकालना था, तो इस ट्वेल्व को उस साइड भेजेंगे और इस फिफ्टीन को उस साइड भेजेंगे, तो दोनों का बिहेवियर उल्टा हो जाएगा, है ना। ये फिफ्टीन डिवाइड में था, उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई में चला जाएगा ना, मतलब फिफ्टीन जो है ये कूद के इस वन के पास जाएगा और ये ट्वेल्व जो है वो कूद के इस वन के पास जाएगा, तो मिलेगा fifteen by twelve equals to R one by R two. कटेगा भी थ्री फाइव ज़ा और थ्री फोर ज़ा में, तो ये जाएगा five by four equals to R one by R two. ठीक है, आर वन और आर टू का रेशियो आ चुका है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। ठीक है, कुछ नहीं करना है, दोनों में आ, ये फॉर्मूला लगा के आपको बस डिवाइड कर देना है। जैसे डिवाइड करेंगे आपका आर वन और आर टू का रेशियो आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है, और कमेंट बॉक्स में बताइएगा, कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि 90 डिग्री की वैल्यू रेडियन में क्या होती है। ठीक है, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।